Maharashtra की राजनीति के एक ऐसे राजनेता इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने अपनी पार्टी में नई जान फूंक दी, पार्टी के संगठन को फिर से मजबूती से खड़ा किया और उसमें नई ऊर्जा भरी और नतीजा ये हुआ कि लोकसभा चुनावों में उनकी पार्टी जो है प्रदर्शन के लिहाज से अव्वल नंबर पर रही और उसके बाद विधानसभा चुनाव में पार्टी को अपने सहयोगियों के साथ अच्छी बार्गेनिंग करने का मौका मिल गया। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले जी की, जो इस वक्त अगर उनकी पार्टी जीतती है, अगर उनका गठबंधन जीतता है तो सीएम पद के मजबूत दावेदार माने जा रहे हैं। ये तो रही उनकी खूबियां, लेकिन सहयोगियों के साथ नोकझोंक हो, विवादास्पद बयान हो या फिर कुछ नेता पार्टी छोड़ के जाएं तो उनसे कहें कि भाई आप ही की वजह से जा रहे हैं, ये तमाम विवाद भी उनका साथ जो है नहीं छोड़ते हैं। तो अब ये उनकी रणनीति है, आक्रामक अंदाज है। इन तमाम सवालों के जवाब उन्हीं से लेंगे। नाना पटोले जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये बताइए कि आजकल आपने Maharashtra की राजनीति में अभी तक तो बटोगे-कटोगे चल रहा था, आप श्वान को ले आए हैं, कुत्ते को ले आए हैं और बीजेपी वाले बहुत नाराज हैं आपसे, शिकायत कर रहे हैं आपकी।
वो अगर मेरे ओबीसी समाज को गाली देंगे तो मैं उसका जवाब भी वैसे ही दूंगा। हमारा ओबीसी ये हिंदू कैटेगरी में आता है, जिन लोगों ने बीजेपी को बढ़ाया है उसी को ये कुत्ता बोलेंगे। इनके केंद्रीय माजी मंत्री वहाँ पर उपस्थित है और उपस्थित रहने के बाद भी हमारे उनके पार्टी में हमारा ओबीसी समाज का आदमी था, उसने उस पर आक्षेप लिया। आक्षेप लेने के बाद उसी के ऊपर गलत आरोप लगा के एफआईआर दर्ज करवाया। तो क्या मेरे ओबीसी समाज को गाली देंगे और मैं शांत बैठूंगा? जो बीजेपी उनके वोटों पे भरोसे थी, ओबीसी के भरोसे पे थी, तो मैं कदापि ये मान्य नहीं कर सकता। मैं किसान हूँ और ये ओबीसी समाज भी किसान है और किसान को कोई गाली देगा तो मेरा नाम नाना पटोले है, जो उनको करना है वो करे, मैं मेरी बात रखूंगा। मेरे को गाली देंगे तो मैं भी छोड़ूंगा नहीं।
तो मतलब वो तो छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं, या कांग्रेस ने भी अपना लिया है, ये नई कांग्रेस है Maharashtra की।
नहीं, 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 ये देखो ऐसा थोड़ी होता है। तुम अपनी बात रखो लोगों के सामने, तुम किसी को गाली नहीं दे सकते ना, किसी को कुत्ता कैसे बोलेंगे? मेरी जात को अगर कोई गाली दे तो मैं कभी एक्सेप्ट नहीं करूंगा, कोई भी हो, फिर कितना भी बड़ा आदमी हो। मैंने तो उसी दिन उनको कहा कि जिस दिन ये घटना हुई, देवेंद्र फडणवीस ने और नरेंद्र मोदी ने माफी मांगना चाहिए, इशू क्लोज हो जाता, लेकिन इशू को वो बढ़ा रहे। मैं बोला कि बीजेपी को भी कुत्ता बना दो, हमारे जात को गाली देगा तो मैं भी बोलूंगा कि तुम बीजेपी को कुत्ता बनाओ, तो आखिर मेरे लोग तो मेरे, मैं बोलूंगा वही करेंगे।
तो ये लेवल पे अगर बीजेपी आ गई महाराष्ट्र में, अब तुम मुद्दे पे आए हो, तुमने शुरुआत वो जो की थी मैं उस पे आता हूँ। बीजेपी इस तरह के ये लेवल पे क्यों आई? कल तक तो बहुत आ, कि विश्वगुरु उनके साथ है, स्वयंभू फडणवीस उनके बड़े नेता है, आज वो ओबीसी समाज को कुत्ता बोलने तक उनकी नीयत आ गई, सोच आ गई। तो क्यों इतनी बीजेपी डरी है महाराष्ट्र? दस साल में जो तुमने वादे किए थे लोगों के साथ और उस आधार पर तुम पावर में गए, उसका जवाब दो ना। क्या किसान को यहाँ सबसे ज्यादा, देश में सबसे ज्यादा अगर किसान की आत्महत्या हो तो महाराष्ट्र में है, उसका जवाब दो। मोदी जी कहते हैं कि कांग्रेस भ्रष्टाचारी पार्टी है महाराष्ट्र में आके। मैं आप आपके चैनल के माध्यम से पूरे देश का एक इंटरव्यू लीजिए, सबसे ज्यादा अगर करप्टेड पार्टी जो महाराष्ट्र में होगी, देश में होगी, तो महाराष्ट्र की जो आज की सरकार है सबसे ज्यादा करप्टेड है। और मोदी जी यहाँ के, और मोदी जी यहाँ का कहते हैं कि कांग्रेस करप्टेड है।
और मोदी जी तो कहते हैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा।
अरे भाई, तुम कितने दिन कांग्रेस को गाली दे के बड़े रहोगे? आपको बहुमत की दस साल की सरकार दी, यहाँ क्या कहते हैं कि एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे। अरे तुम तो, तुम्हारे जैसे तो कमजोर प्रधानमंत्री देश ने नहीं देखा।
मोदी जी कमजोर प्रधानमंत्री क्यों भाई?
मैं तो बोलूंगा ही।
उनका तो छप्पन इंच का सीना है, वो तो दुश्मन को आंख में आंख डाल के बात करते हैं।
क्यों बोला? उनका सीना, पहली बात तो मैं ये कहता हूं कि देश, दे, देश के प्रधानमंत्री को पूरे देश को यूनाइटेड करना ये उनकी जवाबदारी
कह तो रहे हैं एक हैं तो सेफ हैं।
नहीं है करके तो बोल रहे हैं, बटेंगे तो कटेंगे वो भी बोल रहे हैं। क्यों बोल रहे हैं? क्यों बोल रहे हैं? दो दो शहादत दी है कांग्रेस ने अपने प्रधानमंत्रियों की देश की एकात्मता के लिए। इंदिरा जी हो या राजीव जी हो, ये शहादत एकात्मता के लिए हुई है, देश के लिए हुई है, देश की सीमाओं के लिए हुई है। और वोट मांगने के लिए कभी भी कांग्रेस ने इस तरह की बटोगे तो कटोगे की बात नहीं की। प्रधानमंत्री अगर इस तरह की लाइन ले रहे तो नीचे वाले ले तो उनका कोई उसके बारे में चर्चा नहीं करेंगे। हम प्रधानमंत्री के बारे में बात करेंगे, हम नरेंद्र मोदी के बारे में बात नहीं करेंगे। प्रधानमंत्री अगर इस तरह की बात करते हैं, बटेंगे तो कटेंगे, तो देश को तोड़ने का काम तुमने किया, इसलिए तो ये बात कर रहे हो आप। और कदापि महाराष्ट्र नहीं करेगा, देश के कौन से राज्य में क्या होता मुझे पता नहीं।
आपके ऊपर आरोप लग रहा है कांग्रेस के ऊपर कि भाई आप लोग भगवा से डरते हैं।
भगवा किसी की जमींदारी नहीं है। मैं हिंदू, मैं भी भगवा कपड़ा पहनता हूँ, मुस्लिम भी भगवा पहनता है, बौद्ध भी भगवा पहनता है। भगवा किसी की जमींदारी नहीं है। मुस्लिम में भी तो भगवा होता है, उसके नाम अलग अलग है। उर्दू में वो अलग नाम बोलते हैं, बौद्ध में अलग नाम लेते हैं। तो आखिरी भगवा किसी की विरासत नहीं है।
नहीं, योगी जी Maharashtra आए हैं तब से सबको डरने लग गया, नैरेटिव नहीं सूझ रहा है आप लोगों को उनकी काट निकालने का। वो सब हिंदू जातियों को जोड़ रहे हैं, आपका पीडीए वाला फॉर्मूला जो चला और वो सब वो नहीं चल रहा है,
ये तो आप वो हवा में बात कर रहे हो। योगी जी की सभाओं की थोड़ी सी वीडियो तो दिखाइए पब्लिक को, कितने लोग जमा होते हैं, कितने लोग जमा होते हैं, उसे वीडियो दिखा दीजिए पूरे देश की जनता को। हम भगवे से नहीं डरते, भगवा हमारी आत्मा में बैठा हुआ है, वो इशू नहीं है। भगवा दिखाओ के लिए नहीं होता
यानी योगी फैक्टर यहाँ नहीं चलेगा आपके।
कोई, हमारे यहाँ वो इशू नहीं है। मोदी फैक्टर नहीं चला पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में मोदी फैक्टर नहीं चला तो योगी फैक्टर चला या महाविकास आघाड़ी का फैक्टर चलेगा।
क्या फैक्टर चलेगा फिर यहाँ?
मैं अभी बता रहा हूँ, फडणवीस भी चुनाव हारेंगे।
फडणवीस जी चुनाव हारेंगे,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तुम देख लेना रिजल्ट ऐसे।
ऐसा किस आधार पे कह रहे हैं आप?
मुझे पता है ना, मैं यहाँ पार्लियामेंट लड़ा हूँ।
दर्शकों को भी बताइए ना, तो मतलब थोड़ा हमारे यहाँ भी हेडलाइन बने।
मैं बता रहा हूँ, मैं, मैं पार्लियामेंट यहाँ से लड़ा हूँ। मैं आज तक फडणवीस को जो भी कैंडिडेट मिला बाहर से लाके खड़ा किया गया। मैंने पहली बार लोकल कैंडिडेट दिया और इस बार लास्ट टाइम तो वो सीएम थे, सीएम रहने के बाद भी और सीएम बनने वाले थे, बीजेपी के तो वही कैंडिडेट थे, अभी भी सीएम के कैंडिडेट हैं। कितना लीड था उनको, वो एक लाख का लीड होना था। बाहर का कैंडिडेट लाने के बाद तुरंत समय पे आया कैंडिडेट हमारा, चार दिन पहले बंद हो गया, चले गया, तो भी एक लाख का लीड नहीं ले सके, पच्चीस हज़ार तक वो आए। इस बार हमने लोकल कैंडिडेट दिया है। इस बार हमारा जो माहौल है वहाँ का वो कांग्रेस के फेवर में है। और इस बार मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ कि फडणवीस इस बार चुनाव हारेगा।
फडणवीस जी तो इस बार बहुत ही अग्रेसिव मोड में है, वो कह रहे हैं वोट जिहाद के खिलाफ धर्म युद्ध होगा। वो तो इस बार हिंदुत्ववादी छवि अपनी एक अलग लेकर आए हैं, पूरा इमेज मेकओवर कर लिया है।
मुझे तो, मुझे एक बड़ा ताजुब लगता है मेरे मित्र फडणवीस का ही।
मित्र हैं आपके?
Maharashtra में तो हमारी मित्रता होती है, बाकी के राज्यों में क्या होता है मुझे पता नहीं। हम लोग चुनाव के बाद हम लोग मिलेंगे, गले लगेंगे, हमारे राज्य में ये चलते रहता है, हम मित्र कहते हैं। मैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि वो लोगों को कहते हैं कि वोट जिहाद है, फिर नवाब मलिक के मैटर में क्या है, कहाँ गया तुम्हारा हिंदुत्व, कहाँ गया आतंकवाद के विरोध में लड़ने की, सीना तान के बात करने की बात। जिस नवाब मलिक को आपने दाऊद के साथ संबंध बताया। जब वो महाविकास अघाड़ी के हमारे मिनिस्टर थे, उनको सत्रह महीने तुमने जेल में डाला, मोक्को लगाया। जैसे अजित पवार, मोदी जी ने कहा कि सत्तर हजार करोड़ का करप्शन इन लोगों ने किया है, एनसीपी नेशनल करप्ट पार्टी, और वो करने वाले अजित पवार थे, वो करने वाले अजित पवार थे। सात दिन के बाद देखो मोदी जी का भ्रष्टाचार का कितना अच्छा उदाहरण बनता है देश के लिए। सात दिन के बाद वही अजित पवार उनके महायुति में डीसीएम बन गए, और डीसीएम बनने के बाद उनको डिपार्टमेंट पोर्टफोलियो क्या दिया? Finance minister. ले राज्य का चाबी, तुम लूटने में बहुत एक्सपर्ट हो, लूट के हमारे पास भेज दो गुजरात। कितना अच्छा भ्रष्टाचार का एक फार्मूला मोदी जी ने बिठाया। फिर वो नवाब मलिक, नहीं मैं बता रहा हूँ, मैं, मेरी बात सुनो ना, पूरी बात समझ लो।
नहीं, बीजेपी ने विरोध तो किया ना। हाँ बिल्कुल।
वोट जिहाद पे मैं बहुत अच्छे से आता हूँ, यानी इनको जवाब देने को भी, मुंह दिखाने के लायक भी नहीं रहेंगे। फिर इन लोगों ने वो नवाब मलिक को जमानत दी। अब नवाब मलिक महायुति का कैंडिडेट है एमएलए के, शिवाजी नगर मुंबई से। अब मुझे ये मैं पूछना चाहता हूँ लव जिहाद बोलने वाले को, तो वोट किसको मारना है वो लोगों का अधिकार है, तुम बोल नहीं सकते, तुम संविधान मानते नहीं करके तुम्हारे को लव जिहाद बोलना पड़ता है, बोलता वोट जिहाद बोलना पड़ता है। लेकिन मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि दाऊद को भी कल तुम खड़ा कर सकते हो सत्ता के लिए, उसको बोलेंगे पावर जिहाद। मैं एक वर्ड देता हूं आपको एक आज, पावर जिहाद। बीजेपी, आरएसएस, मोदी, इनको कोई भी हो, कल दाऊद हो, कोई को, कोई हो, सिर्फ पावर चाहिए। इन लोगों ने पावर जिहाद बना दिया। Maharashtra का उदाहरण पूरे देश में लागू होगा। और मोदी जी ये बड़ी बड़ी बातें करते हैं ना देश भर में, तो उनको ये इसका जवाब देना पड़ेगा कि जिसका दाऊद से संबंध था, जिसका पैसे के व्यवहार हुए थे, रिकॉर्ड पे लेके आए आप, वो आपके महायुति के कैंडिडेट बने हैं। क्या हिंदू मुसलमान की बात करते हो आप? कौन से धर्म की बात करते हो आप? इसका जवाब तो आपको पूरे देश की जनता को देना, Maharashtra की जनता समझ चुकी है। तुम्हारा ये पावर जिहाद जो है ना, दिखा हुआ तुम्हारा सही मुखौटा जो बीजेपी का आप लोगों के सामने आया है।
उद्धव जी और आपके रिश्ते, ऐसा तो नहीं है कि उद्धव जी की विचारधारा जो है, ठीक है, आजकल बदल गई है, वो बदला बदला हिंदुत्व की बात करते हैं, लेकिन उनका हिंदुत्व को स्टैंड, गोडसे को लेकर स्टैंड, तमाम चीजों को लेकर स्टैंड पूरे पब्लिक प्लेटफॉर्म, पब्लिक डोमेन पर उपलब्ध है। तो आप लोगों की विचारधारा क्या मिलती है अब, या आपने उनकी विचारधारा बदल दी? लोग कह रहे हैं कि जब से वो आपके साथ आए हैं तब से वो जनाब उद्धव हो गए हैं।
मुझे बताइए, मैं मैं नहीं नहीं मैं मैं आपको ये पूछना चाहता हूँ, मैं हिंदू हूँ, मुझे मेरा धर्म ये सिखाता है कि किसी से बैर नहीं करना और किसी के धर्म का बैर भी नहीं करना, ये मेरा धर्म सिखाता है। तो मेरा हिंदुत्व ये है। अगर उद्धव जी इस हिंदुत्व को मानते हैं तो बीजेपी को क्या तकलीफ है? मुसलमानों को गाली दिया तो यानी, यानी, मेरा हिंदुत्व मजबूत है, यही होता है क्या?
कहा जा रहा है कि आप काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है। विपक्ष के, मतलब यहाँ पर आपके जो विरोधी हैं वो ये कह रहे हैं कि भाई काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, आपने एक बार तो लोगों को डरा दिया, बेवकूफ़ बना दिया कि आदिवासियों का आरक्षण खत्म हो जाएगा, आरक्षण खत्म हो जाएगा, संविधान खतरे में है। अब चार महीने में लोगों को बहुत अच्छे से बीजेपी ने समझा दिया है कि भाई ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, और बदलना होता दस साल में बदल लेते जब पूर्ण बहुमत की सरकारें थी, तो ऐसा कुछ होने नहीं जा रहा है। तो अब ये काम आपका आएगा नहीं, चाहे राहुल गांधी कितनी ही किताब लहरा लें संविधान की।
मुझे बड़ी बीजेपी की ये बेवकूफ़ भरी बातें वो उनके पास ही रखे। देश की जनता को समझ चुकी है कि बीजेपी एक लोकतांत्रिक व्यवस्था को खत्म करना चाहती है और उनका इलाज चालू हो गया है। विचार कर,
संविधान खतरे में है, इस बार भी मुद्दा है।
बिल्कुल।
ठीक है। अच्छा ये बताइए, मोदी जी ये कह रहे हैं कि कांग्रेस देश को कमजोर करने का मौका नहीं छोड़ती है, कश्मीर में तीन सौ सत्तर की वापसी के लिए प्रस्ताव लाए और पाकिस्तान भी यही चाहता है। आप लोग पाकिस्तान की भाषा बोल रहे हैं एक तरह से।
तीन सौ सत्तर में क्या तकलीफ थी, क्या तकलीफ क्या है मुझे तो बताइए। क्या दस साल इलेक्शन आपने नहीं लिया तीन सौ सत्तर हटाने के बाद भी? लोकतांत्रिक व्यवस्था वहां सुधरी है? वहां तो रोज हमारे फौजी शहीद हो रहे, आतंकवाद कम नहीं हुआ। बोला है तीन सौ सत्तर हटने के बाद आतंकवाद कम हो जाएगा, कहाँ हुआ? कहाँ गया छप्पन इंची का सीना आपने बोला था वो वाला? मैं देखो मेरा मेरा एक सिंपल, मेरा नहीं, नहीं मेरा बात, मैं, मैं उस विषय में नहीं जाना चाहता।
ठीक है, आ, उमर अब्दुल्ला चाहते हैं, अब्दुल्ला फैमिली चाहती है, वो बात अलग है एनसी, लेकिन क्या कांग्रेस चाहती है तीन सौ सत्तर की वापसी हो?
मैं इतना ही पूछना चाहता हूं कि बीजेपी जो प्रोपोंडा कर रही है कि हमने तीन सौ सत्तर हटाया, तो क्या फायदा हुआ देश की जनता को पता है?
मोदी जी ने कहा ये महाविकास अघाड़ी वाले जिस गाड़ी पर चल रहे हैं उस गाड़ी में ना पहिए हैं ना ब्रेक हैं, कौन चलाएगा इसके लिए मारा मारी है।
महायुति में क्या चल रहा है? भ्रष्ट व्यवस्था बिठा के रखी है और गुजरात को Maharashtra बेच रहे हैं। तो गुजरात को Maharashtra बेच रहे हैं, उसमें पहिए लगे हैं, अपने आप जा रहे गुजरात की तरफ Maharashtra का डेवलपमेंट, Maharashtra की इंडस्ट्री सब अपने आप अपनी गुजरात में जा रही है पहिए लगा के। हमारे पहिए नहीं लगे, हमारे Maharashtra के लिए पहिए लगे हुए हैं।
आपके दोस्त मित्र फडणवीस जी जो हैं वो आजकल हिंदुओं को जगाने के लिए गाना गा रहे हैं और हर सभा में जाके वो गाना गा रहे हैं, हिंदुओं को जगा रहे हैं और हिंदुओं को एक करने की कोशिश कर रहे हैं।
हिंदू तो अभी जागा हुआ है, कल तक सोया था जो इन लोगों ने गुमराह किया, अब जाग गया हिंदू, अब इनकी असलियत सब पता चल गई।
अब इसलिए पता चल गई, अब गाना गाए या डांस करे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है।
आप कह रहे हैं कि अगर महाराष्ट्र में सरकार आ गई महाविकास अघाड़ी की तो दिल्ली की सरकार भी गिर जाएगी, ये कैसे होगा भाई?
देखो, आप नीतीश कुमार जी को भी जानते हैं और चंद्रबाबू नायडू को भी जानते हैं, ये तो कोई नए खिलाड़ी तो है नहीं, इनकी आदतें देश की जनता को पता है, तो मुझे भी थोड़ी बहुत पता है। महाराष्ट्र में बहुमत की सत्ता परिवर्तन जब होएगी, महाविकास आघाड़ी की सरकार आएगी, उसका बदलाव क्या आने वाला देश की राजनीति में आपको भी पता है।
आपको उद्धव जी की आदत पता है?
क्या है?
तीस साल का रिश्ता उन्होंने सीएम पद नहीं मिल रहा था तो तोड़ दिया, ऐसा
देखो, बंद कमरे की बात, बंद कमरे की बात ना तुम्हें पता ना मुझे पता।
नहीं। उद्धव जी ने तो खुद अपने इंटरव्यू में कहा कि भाई उन्होंने वादा किया था, वादे से मुखालफत की तो इसीलिए उन्होंने साथ छोड़ा।
नहीं नहीं मेरे तो सुनो, तो मैं वही तो बता रहा हूँ, हमने कोई बंद कमरे में तो वादा किया नहीं है। हमने पब्लिकली जो कहा है कि जो हाईकमांड बैठ के डिसाइड करेंगे वो फाइनल। अब उनका बंद कमरे में क्या-क्या गड़बड़ हुई है, क्या-क्या कुश्ती खेली है, क्या-क्या नहीं हुआ, वो तो तुम्हें नहीं पता, मुझे पता नहीं है। तो उनसे जो उद्धव जी का कहना है कि इन लोगों ने मेरा, मैंने उनसे जो वादा किया था इन लोगों ने तोड़ा, इसलिए मैंने ये किया, ऐसा उद्धव जी का कहना है। अभी यहाँ तो वादा हुआ ही नहीं है, यहाँ पे जो भी आएगा उसके आधार पर निर्णय लेंगे। महाराष्ट्र को बचाना है, यह उनका और हमारा सबका एक ही धर्म है।
चलिए, तो फाइनल टैली बताएंगे आप? फाइनल सवाल पर फाइनल टैली कि आपको जितना भी आप ग्राउंड पर काम कर रहे हैं, आ, कुछ ना कुछ आंकलन आपने भी अपने मन में सोचा होगा कि भाई हाँ, यहाँ तक यहाँ मामला फंसा है, यहाँ और मेहनत की जरूरत है और यहाँ क्लियर कट मेजोरिटी।
देखो, मैं आज बता रहा हूँ, यही आंकड़ा आपको दिखेगा। महाराष्ट्र में कम से कम 160 से पौने 200 के तक महाविकास आघाड़ी की मेजॉरिटी आपको महाराष्ट्र में देखने मिलेगी।
और कांग्रेस?
कांग्रेस 75 से 80 सीटें कांग्रेस आएंगी।
तो जब सबसे बड़ा भाई होगा तो फिर सबसे बड़ी जिम्मेदारी और पद भी उसी का होगा।
देखो, मैं उसमें आज नहीं जाना चाहता, उसकी चिंता हाईकमांड।
चलिए, हमसे बातचीत करने के लिए नाना पटोले जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।